नमस्कार दोस्तों, Arallywood पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे, देखिएगा किसी ने पूछा था जो सर क्या ये इंटरेस्ट moratorium जो हम लोगों को मिल रहा है, क्या ये इंटरेस्ट फ्री moratorium है, क्या इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कुछ बोला है, जो ऑर्डर दिया है, जो आप इंटरेस्ट फ्री moratorium मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये चीज़ हम लोग कई बार बता चुके हैं, लेकिन फिर भी जान लीजिए जो आपको इस वीडियो में जानेंगे जो Loan Moratorium जो 2021 में मिल रहा है, जिसको मिला है रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क 2.0 के तहत, वो क्या उसमें ब्याज लगेगा कि नहीं लगेगा, ठीक है। और साथ साथ NPA पर 9 महीने के लिए किस तरह से आप लोग कल राहत वाली बात इस वीडियो में जानेंगे, ये भी चीज़ जानेंगे, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, शॉर्ट में फिनिश करेंगे इसको। देखिए यदि आप Arallywood पर फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो यहाँ से सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कुछ पूछना कमेंट। अच्छा एक चीज़ और बता दें, यदि आपको किसी को भी आ, कुछ क्वेरीज है किसी चीज़ से रिलेटेड तो आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं, इधर अबाउट में कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ हम लोगों का। चलिए टीम से आपको ये आ जाएगी। आगे बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर बात करते हैं, सबसे पहले बात करेंगे कल के डेट में, कल या परसों किसी ने कमेंट किया था सर क्या जो हम लोगों को 2020 में moratorium मिल रहा है क्या ये इंटरेस्ट फ्री moratorium है, तो इसका आंसर दोस्तों है नो, यानी बिना ब्याज का moratorium किस तरह से मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ये यही क्वेश्चन है, ठीक है। जानते हैं अभी इस पर तो सुप्रीम कोर्ट ने आखिर क्या कहा था और RBI ने क्या कुछ कहा है। देखिए सबसे पहले जब सुप्रीम कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल लगी हुई थी विशाल तिवारी जी का, तो सुप्रीम कोर्ट ने अभी जून 2021 में सुनवाई करते हुए क्या कहा, ये पॉलिसी मैटर है, इसको RBI, फाइनेंस मिनिस्ट्री और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस पर इसको देख, ये पॉलिसी के मैटर में हम कुछ नहीं कर सकते, ये आप एक रिप्रेजेंटेशन बना के बाहर इन सभी के पास दीजिए और देखिए वो फिर कोई अप्रोप्रिएट डिसीजन ले सकती है, अप्रोप्रिएट डिसीजन लेगी भारत सरकार, फाइनेंस मिनिस्ट्री, RBI, वो अलग मैटर हो गया। लेकिन मामला क्या है, मामला ये है जो यदि आपको bank RB resolution framework 2.0 के तहत moratorium या Restructuring देती है तो क्या moratorium इंटरेस्ट फ्री होगा, ठीक है, क्या इंटरेस्ट फ्री moratorium होगा, तो इसका आंसर है दोस्तों नो, इंटरेस्ट फ्री moratorium नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ, जो इस पीरियड में जो इंटरेस्ट बनेगा आपका, जितने टाइम तक आपका बैंक का पैसा आप रखोगे उसका ईएमआई वगैरह पे नहीं करोगे, तो उस पीरियड में का इंटरेस्ट जो है दोस्तों जुड़ता जाएगा, ठीक है, और वो जाके आपका उधर प्रिंसिपल में बैंक ऐड कर देगी। ये हो गई बात। या यदि आप ये जो इंटरेस्ट वाला पार्ट है, ये ये पोर्शन आप नहीं चाहते जो आपके प्रिंसिपल में ऐड हो, ध्यान से सुनना, ये नहीं चाहते जो आपके प्रिंसिपल में ऐड हो, जो टोटल आउटस्टैंडिंग बचा उधर, तो अब आ, बैंक से बात कर सकते हैं, बोलो जी देखो हाँ इंटरेस्ट जो बन रहा है ये इंटरेस्ट वाला पार्ट हम क्या करना चाहते हैं, पे करना चाहते हैं, तो ये कौन सा कॉन्सेप्ट अप्लाई हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर अप्लाई होगा ECLGS का, क्योंकि ECLGS का कॉन्सेप्ट क्या कहता है, जो EMI में जो दोस्तों दो पार्ट है, दो पार्ट कौन सा है, प्रिंसिपल और इंटरेस्ट, तो ECLGS में आपको टू इयर्स का moratorium मिलता है, तो टू इयर्स का moratorium मिलता है और रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क में भी टू ईयर का है। तो ECLGS में क्या है, आपको प्रिंसिपल को पे करने के लिए टू इयर्स का moratorium है और लेकिन इस बीच का जो इंटरेस्ट है इस टू इयर्स का, वो आपको इंटरेस्ट पे करते रहना पड़ेगा। तो ठीक इसी तरह से बैंक से आप निगोशिएट कर सकते हैं। लेकिन ये रिटेल वाला जो बोरोवर्स है, कस्टमर है, इस केस में आपको क्या होता है, जो कुछ जितने टाइम के लिए आप रिक्वेस्ट डालते हो उतने टाइम का moratorium मिल जाता है और साथ ही साथ जो है आपको जो इंटरेस्ट बन रहा है <coughs> सॉरी, ये इस इंटरेस्ट को बैंक क्या करती है, आपका जो टोटल प्रिंसिपल वाला फंड है उसमें ऐड कर देती है। ये होगी बात। दूसरा NPA पर क्या बात है भाई, NPA पर बात यह है दोस्तों, RBI ने क्या कहा था, यदि आपका Loan 31 मार्च 2021 तक, 31 मार्च 2021 तक स्टैंडर्ड है यार, स्टैंडर्ड में क्या आ गया, स्टैंडर्ड में तीन कैटेगरी आ गया, zero one two, zero one two बोले तो जीरो से लेके टू तक कितना हो गया, एक दिन से लेके नाइन्टी डेज का डिफ़ॉल्ट आएगा, ठीक है, S M A one, S M A zero, S M A one और एस एम ए टू, ये हो गया तीन महीना इधर हो गया और फिर सितंबर, मार्च से एक अप्रैल से लेके उधर सितंबर तक जोड़ लो, तो लगभग नौ महीना तक भी यदि आप ई एम आई पे नहीं करते हैं तो आपको इस नहीं पे कर पा रहे हैं और ये moratorium, ध्यान सुनना, या moratorium और Restructuring के लिए आपने अप्लाई कर दिया और यदि बैंक आपको या तो moratorium ग्रांट कर देती है या Restructuring ग्रांट कर देती है, तो आपका Loan इस पीरियड में यदि NPA होता है during the course of your application evaluation, तो इस पीरियड में यदि NPA हो जाता है तो उसको बैंक निकाल करके रिस्टोर कर देगी स्टैंडर्ड में, ठीक है। तो इसलिए टेंशन लेने की बात नहीं है और बैंक से आप बात कर लीजिए, अप्लाई कर लीजिए। इसी के साथ दोस्तों वीडियो फिनिश करते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू.